एक कुए में दो छोटे छोटे टैट पोल रहते थे दोनों मिलकर कुए में खूब मस्ती करते थे अपनी पूँच हिला हिला कर तैरते और खोश होते थे और बाकी मेढकों को अपने खेल दिखाते थे एक दिन उनकी मस्ती और शेतानिया देखकर एक बूढे मेढक ने कहा जितनी पूँच हिलानी है हिला लो थोड़े दिन बाद तो तुम्हारी ये पूँच गायब ही हो जाएगी फिर ये पूँच के करतब नहीं कर पाओगे बूढे मेढक की बात सुनकर बाकी के मेढक दोनों टैटपोलों पर हसने लगे दोनों टैटपोल तुरंत भाग कर अपनी मा के पास गए और मा को बूढे मेढक की कही हुई बात बताई और फिर मा से पूँचने लगे मा क्या सच मुझ हमारी पूँच गायब हो जाएगी तब मा ने कहा हाँ बच्चो यही प्रकृति का नियम है जब हम पैदा होते हैं तो हमारी छोटी सी पूँच होती है पर समय के साथ साथ जब हम बड़े हो जाते हैं तो यह पूँच गायब हो जाती है और हमारे पैर निकल आते हैं अभी तो तुम इस कुएं के अंदर ही तैरते हो पर पैर आने के बाद मेधक कुएं के बाहर भी जा सकते हैं लंबी लंबी छलांगे मार सकते हैं और स्वादेश्ट केड़े मकोड़े भी पकड़ कर खा सकते हैं मा की बात सुनकर पहले टैटपोल ने मन ही मैं सोचा इससे पहले कि मैं बड़ा हो जाओं और मेरी पूच गायब हो जाए मैं इस तालाप के खूप सारे चक्कर लगा लेता हूँ और एक से बढ़कर एक करतब करके दिखा देता हूँ और ऐसा सोचकर वो टैटपोल फिर सिकुए में तैरने लगा और मस्ती करने लगा वहीं दूसरे टैटपोल ने मन में सोचा अगर ये पूच एक दिन गायब ही हो जानी है तो इससे खेलने और मौज मस्ती करने से क्या फायदा जब मेरे पैर निकलेंगे तभी में लंबी-लंबी छलांगे मारूँगा और खूब मस्ती करूँगा और ये सोचकर दूसरा टैटपोल कुए के एक कोने में गुमसुम और उदास सरहने लगा धीरे धीरे समय बीता फिर एक दिन वो भी आया जब दोनों टैटपोलों के पैर निकले और दोनों टैटपोल मेढग बन गए दोनों बहुत खुश थे उन्होंने सोचा कि अब वे कुए से निकल कर बगीचे में सैर करने जाएंगे पहला मेढग कुए के किनारे पर पहुँचा और तेजी से छलांग लगा कर बाहर निकल गया वहीं दूसरा मेढग छलांग लगाने की कोशिश करता रहा पर खुद ही नहीं पाया उसे ऐसा लगता मानों उसके पैरों में जान ही नहीं वो घबराया हुआ वापस अपनी मा के पास पहुचा और रोते हुए बोला मा मेरे पैर काम क्यों नहीं कर रहे हैं मेरा भाई तो बड़े आराम से छलांग लगा कर कुए से बाहर निकल गया पर मैं तो कूद ही नहीं पा रहा तब मा बोली बेटा ये तो तुम्हारी ही वज़य से हुआ है तुमने ये सोच कर कि एक दिन तो पूँच चली ही जाएगी उसका इस्तेमाल करना ही बंद कर दिया और चुप चाप बिना कुछ किये कोने में पड़े रहने लगे मेरे समझाने पर भी तुम नहीं माने और इसी की वज़य से तुम्हारा शरीर कमजोर हो गया और तुम्हारे मन से जोश भी चला गया तुम्हारे शरीर के जिन अंगों का विकास अच्छे से होना चाहिए था वो हो ही नहीं पाया और अब देखो क्या हुआ जिन पैरों का तुम इतने दिनों से इंतजार कर रहे थे वे भी बेकार निकल गए मुझे ये देखकर बहुत दुख हो रहा है कि अब तुम्हें अपनी पूरे जिंदगी यहां इस कुएं का मेढग बन कर ही बितानी पड़ेगी दोस्तो कुएं के उस टैटपॉल की तरह ही कई बार हमें लगता है कि इस वक्त जो कुछ भी जिंदगी में हो रहा है वो सब बेकार है उसका कोई फाइदा ही नहीं है जैसे कभी-कभी ऐसे लगता है कि जादा पढ़ाई करने का क्या फाइदा रोज रोज इतना क्यूं पढ़े जब एक्जाम आएंगे तब ही पढ़ेंगे या फिर कोई स्किल सीखते समय ये लगता है कि ये सीखकर हमें कुछ भी फाइदा नहीं होगा तो बेकार में हम इतनी मेनत क्यूं करें पर प्यारे दोस्तो कोई भी काम करते हुए पढ़ते हुए लिखते हुए हम जो मेनत करने की आदर डालते हैं अपनी गलतियों से सीखते हैं और प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना सीखते हैं वही आगे चलकर हमारी जिन्दगी में बहुत काम आती है हमारी आज की मेनत ही हमें आने वाले कल के लिए तयार करती है जो इन्सान मेनत करना और अपने काम को इन्जॉई करना छोड़ देता है उसके पास बहुती लिमिटे यानि की कम एबिलिटीज रहती है और वो दूसरे टैटपॉल की तरह कोई का मेड़की बन कर रह जाता है इसलिए साथियो आज से हर काम को सीखते वक्त उसे इन्जॉई करना सीखे उसे और अच्छे तरीके से करने की कोशिश करें इसी से आपके स्किल्स और आपके स्ट्रेंथ डेवलप होगी और जो फ्यूचर में कुछ कर दिखाने का मौका सामने आएगा तब आप बहुत ही अच्छे तरीके से वो काम कर पाओगे